प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के इंडोनेशिया दोरे की बज़े से इंडोनेशिया से जुड़ी तमाम खबरे आईं लेकिन सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर भी वाहल हुई जिसको देखकर लोग चक्कर में पढ़ गए कि क्या सच मुझ चैसा है इन खबरों में दावा किया गया है कि पूरी तरह से मुस्लिम बाहल ये देश होने के बाब जूद इंडोनेशिया के करेंसी नोट में भगवान गणेश की फोटो चपी हुई है सोशल मीडिया पर जो खबरें शेयर हो रही है उसमें इंडोनेशिया का एक नोट भी दिखाया जा रहा है जो भी सजार का है और जिस पर वापई गणेश की फोटो चपी हुई दिखती है नोट में गणेश जी के साथ एक बुजुर्ग व्यक्ति के फोटो भी दिखती है अगर आप इंडोनेशिया के नोट गूगल पर खोजना शुरू करेंगे तो आपको 20,000 के जो नोट दिखेंगे वो इस से बिलकुल अलग है और उस पर कहीं गणेश जी कहीं नहीं दिखते लेकिन गणेश जी वाले नोट की और खोजबीन करने के लिए डब हमने Bank of Indonesia की वेबसाइट पर देखा तो यहाँ नोट हमें दिख गया वेबसाइट पर दीगाई जानकारी से पता चला कि इस नोट को इंडोनेशिया की सरकार ने 1998 में जारी किया था गणेश जी वाले बीस हजार के नोट पर छपे हुए व्यक्ति का नाम की हजार देविंतरा है जो इंडोनेशिया की स्वतंतरता से नानी थे और जिन्होंने शिक्षा के क्षित्र में काफी काम किया था 1945 में वो इंडोनेशिया के शिक्षा मंतरी भी रहे थे नोट में पीछे की तरफ क्लासरून दिखाए गए है क्यूंकि यह नोट शिक्षा की थीम पर ही छापा गया था लेकिन गणेश जी की फोटो वाला 20,000 का इंडोनेशिया का नोट 10 साल तक प्रचलन में रहने के बाद 2008 के अंत में बंद हो गया इंडोनेशिया पूरी तरह से मुस्लिम देश है जहां पर हिंदूओं की आबादी 2% से भी कम है ऐसे में सवाल यह उठता है कि आखिर नोट पर गणेश जी की फोटो इंडोनेशिया की सरकार ने क्यों छापी थी बहुत कम लोगों को यह बात मालूम है कि मुस्लिम बाहूल यह देश होने के बावजूद संख्या के हिसाब से इंडोनेशिया में हिंदूओं की तादाद बहुत बड़ी है आपको यह जानकर खेरा